तो क्या आप भी Super Trend का इंडिकेटर यूज़ करके ट्रेडिंग करते हो? अब यहाँ पर आपके तीन जवाब हो सकते हैं, हाँ, ना या ये क्या होता है। मैं आपको इस सब के जवाब दूं उससे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत काम का वीडियो हो सकता है, बशर्ते आप इस वीडियो को पूरा देखें। इस वीडियो में मैं आपको ऑटोमेटिक होने वाली ट्रेडिंग के बारे में भी बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि Super Trend का इस्तेमाल करके किस तरीके से आप automatic trading कर सकते हैं। अब आप बिना स्किप किए पूरा वीडियो देखना, क्योंकि आज से आपका ट्रेडिंग करने का तरीका एकदम से चेंज होने वाला है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त प्रवीण राणा और आप देखना शुरू कर चुके हैं Algo Crab का वीडियो ट्यूटोरियल। तो आइए जानते हैं Super Trend के बारे में।
Algo Crab के चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन दबाओ।
Super Trend स्टॉक मार्केट में इस्तेमाल होने वाला एक टेक्निकल इंडिकेटर है। इसकी मदद से हम मार्केट के ट्रेंड को आसानी से समझ सकते हैं और उसी हिसाब से अपनी ट्रेडिंग कर सकते हैं। देखो, आजकल ना तो ब्रोकर की एडवाइस का भरोसा है और ना ही फ़ोन कॉल करके टिप्स देने वाले धुरंधरों का। आपको समय-समय पर ऐसे हुड़क चुल्लुओं की कॉल आते रहते होंगे जो आपको एक ही दिन में करोड़पति बनाने का दावा करते हैं और आपको सपने दिखाते हैं, और आप भी मन ही मन एक बड़ा सा मकान और एक BMW भी प्लान कर लेते होगे, है ना। असल में आपको ऐसे हुड़क चुल्लुओं से बचकर रहना चाहिए, क्योंकि वो आपके ट्रेडिंग अकाउंट की दो मिनट में लंका लगा सकते हैं। ना तो उनको technical analysis आती है और ना ही technical analysis का टी पता होता है। खैर, अपना वीडियो Super Trend के बारे में है तो हुड़क चुल्लुओं की बात कभी और करते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि Super Trend एक टेक्निकल इंडिकेटर है जो कि technical analysis के लिए यूज किया जाता है। technical analysis, एनालिसिस ये वर्ड आपने कभी सुना है? नहीं सुना तो चलो मैं बताता हूँ। technical analysis का मतलब होता है तकनीकी विश्लेषण। इसका हम किसी भी चार्ट में उसका डेटा देखकर और उसकी पुरानी हिस्ट्री की कैंडल्स को देखकर उसके आगे के मूवमेंट को फोरकास्ट करते हैं। इस प्रोसेस को technical analysis कहा जाता है। जैसे कि आपने कई बार लोगों से सुना होगा, जो एक्सपर्ट होते हैं वो बताते हैं कि इस लेवल के ऊपर जाने के बाद निफ्टी और तेज हो सकती है या इस लेवल के नीचे जाने के बाद निफ्टी और वीक हो सकती है। तो वो सब क्या करते हैं, चार्ट में एनालाइज करते हैं और उसके बाद ऐसा फोरकास्ट कर पाते हैं। तो इसी तरीके की एनालिसिस को आसान बनाने के लिए टेक्निकल Indicators का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें से एक है Super Trend. Basically Super Trend एक एटीआर यानी कि एवरेज टू रेंज पर बेस्ड इंडिकेटर है। कैंडल के प्राइस में कुछ गुना भाग करके एक रिजल्ट निकाला जाता है और उस रिजल्ट से पता चलता है कि मार्केट अभी बाइंग जोन में है या फिर सेलिंग जोन, सेलिंग जोन में। उसके साथ ही साथ एक लाइन खींचकर दिखाई जाती है। इस लाइन के ऊपर जाने पे मार्केट में बुलिश ट्रेंड यानी कि बाइंग जोन बनता है और नीचे जाने पे बियरिश ट्रेंड यानी कि सेल जोन बनता है। उस लाइन को हम लोग स्टॉप लॉस के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। जहाँ पर वो लाइन के ऊपर या नीचे क्रॉस होता है वहाँ पर हम अपना स्टॉप लॉस रखते हैं। तो ये थी Super Trend की थ्योरी। अब चलते हैं प्रैक्टिकल पर और देखते हैं कि Super Trend की शक्ल कैसी दिखती है।
नहीं नहीं नहीं, ऐसी तो नहीं दिखती है। आप अब जो देख रहे हैं वो मेरी कंप्यूटर की स्क्रीन है और अभी जो सॉफ्टवेयर मैं यूज़ कर रहा हूँ उसका नाम है मेटा ट्रेडर 4। आप चाहें तो अपनी एनालिसिस करने के लिए कोई भी सॉफ्टवेयर इस्तेमाल कर सकते हैं। आप ब्रोकर का प्लेटफॉर्म भी यूज़ कर सकते हैं। मैं MT4 को यूज़ इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि इसमें एक फ़ीचर है जिसको कहते हैं मेटा एडिटर। उसका इस्तेमाल करके ही हमने इस Super Trend के अंदर इंटरेस्टिंग चीज़ें ऐड की हैं, जिसकी मदद से आप automatic trading कर पाएंगे, जो मैं आपको आगे दिखाने वाला हूं। अब यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और बता रहा हूँ। मान लीजिए आपके मन में कोई आइडिया है कि मार्केट में जब कुछ मूवमेंट होती है तो उससे हिसाब से मुझे ऐसा ऐसा करना चाहिए, या कई बार कुछ लोग दो या तीन इंडिकेटर के कॉम्बिनेशन पे ट्रेडिंग करते हैं। अगर आप चाहो तो हम आपकी उन स्ट्रेटजीज़ को, उन आइडियाज़ को भी ऑटोमेट कर सकते हैं। उसके लिए आपको हमें एक डॉक्यूमेंटेशन भेजना होता है कि आपको किस तरीके से अपनी ट्रेडिंग को परफॉर्म करवाना है। हम उस एक नॉमिनल कॉस्ट लेते हैं आपसे और उसमें हम आपको वो चीज़ बनाकर दे देते हैं। थी ना बड़ी इंटरेस्टिंग सी बात ये। तो कभी भी आपका अगर मन करे कोई स्ट्रेटजी बनवाने का तो खटाक से फ़ोन लगा देना, बंदा हाजिर रहेगा। अब चलिए इधर आइए और Super Trend के इनपुट्स को समझिए और ये भी समझिए कि किस तरीके से Super Trend को रोबोटिक बनाना है।
इसमें दिए हुए इनपुट्स को देखने के लिए हमें राइट क्लिक करना होता है और इंडिकेटर लिस्ट पे जाना होता है। ये नॉर्मल Super Trend इंडिकेटर है और ये Super Trend इंडिकेटर है जिसमें हमने चेंजेस किए हैं। डबल क्लिक, यहाँ पे डबल क्लिक करना होगा। यहाँ पे इंडिकेटर को आपको पहुँचाना कैसे है उसके लिए बहुत सारे वीडियोस हमने और बनाए हुए हैं, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहाँ से देख सकते हो। अब यहाँ पे आपको ईमेल डालना होगा। ये हमारी, हमारा जो प्लेटफॉर्म है algo trading करने का, वहाँ पर जब आप रजिस्टर करते हो ना Algo Crab dot com पर, तो वहाँ पर आप जो भी अकाउंट आईडी पासवर्ड बनाते हो वो यहाँ पे डालना होता है, ठीक है। उसके बाद ये Super Trend के पैरामीटर है। बेसिक Super Trend जो आप लगाओगे ना नॉर्मल वाला, उसमें ये दोनों चीज़ें ही होती हैं सिर्फ, इसके अलावा कुछ नहीं होता, ठीक है। Super Trend का ATR का पीरियड और मल्टीप्लायर, बस यही दो ऑप्शंस आपको वहाँ पर देखने को मिलती हैं, इसके अलावा कुछ नहीं होता। अब आगे के जो फंक्शंस हैं वो हमने automatic trading करने के लिहाज से इसमें डाले हैं। एक एक फंक्शन के बारे में मैं आपको बताऊंगा ताकि कल को आप automatic trading करना चाहो तो आपको प्रॉब्लम नहीं आए, ठीक है। फिलहाल मैं इसको ओके करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर जब मैं ओके करता हूँ तो ये अप्लाई हो गया। अगर तो मेरी क्रेडेंशियल्स जो मैंने डाली हैं अभी ऊपर ऊपर वो सही हैं तो इस तरीके से अप्लाई हो जाएगा। इसमें ये डिटेल बता रहा है आपको कि Super Trend का जो सिग्नल है वो कौन सा है, बाय का सिग्नल है। एंट्री कितने पे हुई थी, 16,519 पे हुई थी। स्टॉप लॉस और टारगेट अभी हमने एनेबल नहीं किया तो इसलिए यहाँ पर नहीं दिखा रहा। और एक क्वांटिटी है हमारी। और तो यहाँ पे टोटल ट्रेड्स बता रहा है 312 ट्रेड्स हुई हैं, जितना भी डेटा इसमें अवेलेबल उसमें। और टोटल प्रॉफिट दिखा रहा है पाँच हज़ार दो सौ चौबीस पॉइंट सेवन फाइव पॉइंट्स, ये पॉइंट्स में है, ठीक है। अगर आपको इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट करना है तो इसको 50 से मल्टीप्लाई कर लेना। ओके, ये है Super Trend का परफॉर्मेंस रिपोर्ट। एक तो हमने इंटरेस्टिंग चीज़ इसमें यही ऐड करी है, नॉर्मली आप गूगल से डाउनलोड करोगे Super Trend लगाओगे, ये वाला डेटा नहीं आएगा उसमें, ठीक है, दिखेगा नहीं आपको कि परफॉर्मेंस क्या रही क्या नहीं रही। यहाँ पे आपको ये सारी चीज़ें दिख रही है, विजुअल है, ठीक है। अब उसके बाद चलते हैं इंडिकेटर पे। अब इंडिकेटर में अलग-अलग फंक्शंस हैं, जैसे यहाँ पर सबसे पहला हमने एक चीज़ दिया है, जैसे बहुत सारे लोग सिर्फ इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं, तो यहाँ पर इंट्राडे अगर आपको करना है तो आप इसको फंक्शन को ट्रू कर सकते हो। इसको जैसे ही आप ट्रू करोगे तो ये इंट्राडे ट्रेडिंग का काम करने लगेगा, यानी कि जैसे ही ट्रेड होगी मार्केट ख़त्म होने से पहले आपकी ट्रेड काट देगा, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है एंड टाइम एक लिखा हुआ है, जो भी एंड टाइम आप डालेंगे उस टाइम पे आपकी ट्रेड अपने आप कट जाएगी। अब यहाँ पे एक फंक्शन आता है स्टार्ट टाइम का, ये स्टार्ट टाइम और एंड टाइम है कि कब से कब तक आपको ट्रेड करना है, ठीक है। इंट्राडे ट्रेड आपकी अपने आप कट जाती है। यहाँ पर आता है मेथड, ट्रेड का मेथड। ट्रेड का मेथड यहाँ पे लिखा हुआ है मेट्रो। मेट्रो का मतलब है कि जैसे चल रहा है ऐसे ही चलता रहे, बाय आने पर बाय का ट्रेड ले, सेल आने पर सेल का ट्रेड ले। अब यहाँ पर जब हम डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दो ऑप्शन और मिलते हैं, ओनली बाय और ओनली सेल। कभी-कभी हमें लगता है कि मार्केट ऊपर ही जाएगा और हम सेल के सिग्नल्स को अवॉइड करना चाहते हैं, और कभी-कभी हमें लगता है कि मार्केट नीचे जाएगा तो हम बाय के सिग्नल्स को अवॉइड करना चाहते हैं। अगर आप भी ऐसे ही कुछ अवॉइड करना चाहते हैं किसी रोज़ कोई सिग्नल्स को, तो आप ओनली बाय पे क्लिक कर सकते हो, तो फिर सिर्फ बाय के सिग्नल लेगा, और ओनली सेल सेलेक्ट करोगे तो सिर्फ सेल के सिग्नल लेगा। यानी कि चार्ट में जब भी सेल का सिग्नल बनेगा ये सॉफ्टवेयर उसको इग्नोर कर देगा, ठीक है। और जैसे ही बाय का सिग्नल बनेगा तो उसको इग्नोर कर देगा अगर आपने ओनली सेल सेलेक्ट किया है तो, ठीक है। ये सारा ये भी आप फंक्शन समझ गए होंगे। उसके बाद आता है स्टॉप लॉस। यहाँ पर आपको स्टॉप लॉस अगर लगाना है तो आप स्टॉप लॉस को ट्रू करेंगे, नहीं लगाना है तो फॉल्स रखेंगे। जब आप स्टॉप लॉस को ट्रू करते हैं तो उस वक्त पे आपको क्या करना होगा, यहाँ पर दो अलग-अलग तरीके की स्टॉप लॉसेस हैं। एक तो नॉर्मल स्टॉप लॉस है और ये ट्रेलिंग के पार्ट हैं, ठीक है। एक ट्रेलिंग स्टेप्स है और एक ब्रेक इवन है। अब मैं सबसे पहले आपको ब्रेक इवन बताता हूँ और मैं ब्रेक इवन को आपको एक एग्जांपल से बताता हूँ, ठीक है। मान लीजिए मान लीजिए यहाँ पर आपका बाय का सिग्नल का ट्रेड हुआ है, ठीक है, ये बाय का सिग्नल हुआ और ये मान लीजिए आपका स्टॉप लॉस है। तो ब्रेक इवन में क्या होता है, जिस भी सिग्नल पे बाय आता है, इस कैंडल का जो ये हाई है, ठीक है, इस कैंडल के हाई को वो नोटिस कर लेता है और उसके बाद जैसे ही नया हाई बनता है, मान लो ये वाला नया हाई बना, तो आपका जो स्टॉप लॉस है वो भी यहाँ से नीचे खिसक के थोड़ा सा ऊपर आ जाएगा, अब यहाँ पे हो जाएगा। उसके बाद जैसे ही उसके बाद नया हाई बना, यहाँ पर नया हाई बना, ठीक है, ये न्यू हाई है, तो न्यू हाई के हिसाब से ये वाला स्टॉप लॉस यहाँ से और थोड़ा सा खिसक के आपका यहाँ पर आ जाएगा। यानी कि ये जो डिस्टेंस है, ये वाला जो डिस्टेंस है ये इसी के बराबर है, ये ये वाला जो डिस्टेंस था इस इस, इस डिस्टेंस के बराबर है। ये डिस्टेंस बराबर चलता रहेगा और ये धीरे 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 सरकता रहेगा, ट्रेल होता रहेगा, ठीक है। ये होता है ब्रेक इवन का मेथड, ठीक है। अब मैं आपको समझाता हूँ दूसरा वाला मेथड। दूसरा वाला मेथड कौन सा है? ट्रेलिंग का मेथड, ठीक है। ट्रेलिंग के मेथड में क्या होता है, मान लीजिए आपका यहाँ से बाय आया और ये स्टॉप लॉस है। अब आपको है ना स्टेप्स देने होंगे ट्रेलिंग के। मान लो आपने ट्वेंटी स्टेप्स दे दिए, तो यहाँ पे मान लो हंड्रेड रुपीज़ का प्राइस था, ठीक है, और आपका स्टॉप लॉस है फाइव पॉइंट्स का, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए फाइव पॉइंट का आपका एस एल है, ट्रेलिंग स्टेप्स आपने दिए हैं ट्वेंटी। एक बात आपने इसे याद रखनी है, अगर ट्रेलिंग स्टेप यूज़ कर रहे हो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का, तो हमेशा स्टेप की वैल्यू ज़्यादा होनी चाहिए स्टॉप लॉस की वैल्यू से, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए यहाँ पे ट्वेंटी डाला, तो जैसे यहाँ से ट्वेंटी पॉइंट से बढ़ेगा, यानी कि जैसे वन ट्वेंटी आएगा, तो जो आपका स्टॉप लॉस था ना यहाँ पे पाँच पॉइंट का, वो यहाँ से पाँच पॉइंट और ऊपर चढ़ जाएगा, यानी कि उस वक्त पे सौ हो जाएगा आपका स्टॉप लॉस, ठीक है, कॉस्ट टू कॉस्ट पे आ गया। अब यहाँ से मान लो और बीस पॉइंट बढ़े, एक सौ चालीस गया, तो एक सौ चालीस जाने पे जो आपका स्टॉप लॉस है वो यहाँ से और सौ पॉइंट, वो पाँच पॉइंट बढ़ जाएगा। अब आपका स्टॉप लॉस एक सौ पाँच हो जाएगा। उसके बाद और बीस पॉइंट और ऊपर गया, एक सौ साठ पे गया, तो आपका स्टॉप लॉस यहाँ से भी और ऊपर पाँच पॉइंट ट्रेल होके एक सौ दस हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से ट्रेलिंग वाला जो स्टेप्स वाला मेथड है वो काम करता है। और ट्रेलिंग और ब्रेक इवन दोनों के बारे में मैंने आपको बता दिया किस तरीके से काम करता है, आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। उसके बाद आगे चलते हैं, आगे है स्टॉप लॉस इन पॉइंट्स, यानी कितने पॉइंट का स्टॉप लॉस रखना है वो आप यहाँ डाल सकते हैं। उसके बाद आ गया ट्रेलिंग स्टेप्स इन पॉइंट्स, जो मैंने अभी आपको बताया था ट्रेलिंग स्टेप्स को किस तरीके से इस्तेमाल करना है, ठीक है। उसके बाद आ गया टारगेट। टारगेट को आपको ट्रू करना है या फॉल्स करना है। अगर आप टारगेट लगाना चाहते हैं तो ट्रू करेंगे, उसके बाद टारगेट में जितने पॉइंट्स डालने हैं सौ, पचास, दो सौ यहाँ पे आप डाल सकते हैं, ठीक है। अभी के लिए मैं इसको फॉल्स कर रहा हूँ। अलर्ट आपको चाहिए नहीं चाहिए, अगर आपको अलर्ट चाहिए तो आप यहाँ पे ट्रू कर सकते हैं, अगर आपको नहीं चाहिए तो आप फॉल्स कर सकते हैं। उसके बाद ऑप्शन आता है री एंट्री का, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, मैं इसको भी चार्ट से बताता हूँ आपको। यहाँ पे री एंट्री का मतलब ये होता है कि मान लीजिए आपने ओनली बाय सेलेक्ट किया है, दो कंडीशन से बताऊंगा। अब मान लीजिए ओनली बाय सेलेक्ट किया और बाय का ट्रेड हो गया और कट गया, उसके बाद अगला जब बाय आएगा, यहाँ से बाय आ गया, मान लो यहाँ पे, यहाँ पे आपका नीचे गया मार्केट और सेल आ गया, और उसके बाद यहाँ पे मान लो आपका फिर से बाय आ गया एग्जाम्पल के लिए। तो अगर आपने ओनली बाय सिलेक्ट करा है और री एंट्री ट्रू नहीं करा तो ये वाला ट्रेड नहीं लेगा, क्योंकि ये बाय री एंट्री है, यानी कि एक एंट्री सेम एंट्री के बाद दूसरी सेम एंट्री बाय की एंट्री, उसको हम री एंट्री कहते हैं, ठीक है। तो ये री एंट्री जो है वो नहीं लेगा, एक कंडीशन ये है। और कई बार क्या होता है, कुछ Indicators में लगातार बाय बाय के सिग्नल आते हैं कभी-कभी, और लगातार कंटिन्यूस सेल सेल के सिग्नल भी आते हैं अगर, तो उस केस में भी आपको री एंट्री को ट्रू करना होगा, ठीक है। अब आप समझ गए होगे री एंट्री ट्रू नहीं करोगे तो सिर्फ एक ही ट्रेड होगा आपका, उसके बाद ट्रेड ही नहीं होगा, क्योंकि वो री एंट्री को लेगा नहीं। तो अगर आप ओनली बाय या ओनली सेल सेलेक्ट कर रहे हो तो इसको ट्रू करना बहुत ज़रूरी है, इसको ध्यान रखना, ट्रू करना है इसको। उसके बाद आते हैं Algo Crab की प्रॉपर्टीज़ पे। हमारा जो प्लेटफॉर्म है Algo Crab, अभी मैं वहाँ पर आपको लेके जाऊँगा और दिखाऊंगा किस तरीके से आपको अटैच करना है। तो यहाँ पर ये एपीआई ट्रेडिंग अगर आपको नहीं करनी है अभी एपीआई ट्रेडिंग, बस देखना है चार्ट को, तो आप इसको फॉल्स रख सकते हैं, अगर करनी है तो इसको ट्रू करना होगा, ठीक है। उसके बाद यूज़र की और इंस्ट्रूमेंट की आपको कैसे मिलेंगी उसके बारे में मैं आपको आगे बताता हूँ। तो अभी जो आप मेरी स्क्रीन पे देख रहे हैं यह है Algo Crab का प्लेटफॉर्म। यहाँ पर आके आपको साइन अप करना है, सिक्स डेज़ का फ्री ट्रायल मिलता है, ठीक है। अगर आपको ट्रायल लेना है आप साइन अप कर सकते हो। यहाँ पे मैं साइन इन कर रहा हूँ क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी अकाउंट है। अब मेरा साइन इन किया तो ये मेरा अकाउंट साइन इन हो गया। यहाँ पर कुछ प्री डिफाइंड Strategies आ रही हैं। अगर आपको चार्ट के बारे में, technical analysis के बारे में कुछ नहीं पता तो आप फ्री Strategies भी यूज़ कर सकते हैं। फ्री Strategies के काफ़ी वीडियोज़ मैंने ऑलरेडी बना रखे हैं, आप जाके देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ प्लेटफॉर्म पे आने के बाद आपको अपना ब्रोकर सेलेक्ट करना है। एंजल ब्रोकिंग करते हो, फाइव पैसा करते हो, Alice blue करते हो, ये जितने भी ब्रोकर्स यहाँ पर अवेलेबल हैं इनमें से कोई भी आप कर सकते हो। यहाँ पे कोई भी ब्रोकर आप सिलेक्ट कर सकते हो और जो भी ब्रोकर आप सिलेक्ट करोगे उसकी यहाँ पे क्लाइंट आईडी और यहाँ पे उसका पासवर्ड डालना होगा, ठीक है। डालकर अपडेट करना है। मैं किसी ब्रोकर का आपको करके दिखा देता हूँ। मान लीजिए Alice blue है, ठीक है। ये अकाउंट आईडी डला हुआ है मेरा, मैं अपडेट किया, अपडेट करने के बाद गेस्ट गेट एक्सेस टोकन पे क्लिक किया, अब ये मुझे वेबसाइट पे ले आया Alice की, ठीक है। अब मैं यहाँ पे डालूंगा आईडी और पासवर्ड, ठीक है। मैंने सारी डिटेल डाली, अगर मेरी सारी डिटेल करेक्ट है तो वापस मैं अपने वेबसाइट के डैशबोर्ड पे आ जाऊँगा। यहाँ पर डैशबोर्ड पे वापस आने का मतलब है कि हमारी सारी डिटेल सही हैं। अगर गलत गलत होंगी तो वहीं पे आपको कुछ ना कुछ एरर दिख जाएगी। वैलिडेट टोकन के बटन पे मैं क्लिक करूँगा, टोकन इज़ वैलिड का मैसेज आया, इसका मतलब जो टोकन मैंने लिया है वो बिल्कुल सही लिया है। अब क्या करना होगा, अब बहुत सिंपल है, ब्रिज टूल पे जाना है, MT4 bridge पे जाना है, यहाँ पे जाके क्रिएट सिंबल करना है, यहाँ पे सिंबल का नाम लिखना है, मान लो टाटा मोटर्स।
टाटा मोटर्स इक्विटी, ये रहा, ठीक है। इसको सेव कर दो, सेव हो गया। यहाँ पर ये कार्ड आ गया, इसको स्टार्ट कर दो, स्टार्ट हो गया। अब ये लाइव है। अब यहाँ पे देखो यूज़र की और इंस्ट्रूमेंट की, ये दो चीज़ें आपको दिख रही है ना, यही डालनी है वहाँ पे। अब ये इंडिकेटर में डालोगे ना, अब मैं इसको लाइव करता हूँ, आपको दिखाता हूँ कैसे लाइव करना है, ठीक है। ये अपडेट की किया, यहाँ पे हमने फ़िलहाल मैं इसको ओके करता हूँ, इसको मैंने यहाँ ड्रैग कर दिया। अब ये टाटा मोटर का चार्ट लग गया, ठीक है। अब इसमें दिखा रहा है कि अड़तीस ट्रेड में चौदह पॉइंट का प्रॉफिट है। अब मेरे को क्या करना होगा, यहाँ पे इंडिकेटर लिस्ट में जाना है, यहाँ पे मेरे को एपीआई ट्रेडिंग को ट्रू करना है, ठीक है। और ये कॉपी किया और यहाँ पे आके पेस्ट कर दिया। ऐसे ही यहाँ से ये इंस्ट्रूमेंट की कॉपी किया और ये MT4 में आके पेस्ट कर दिया, ठीक है। अब बाकी की चीज़ें अपने आप होती रहेंगी। क्वांटिटी सबसे नीचे आपको डालनी है, कितनी क्वांटिटी में करना है। अब आप क्या करो, यहाँ पे जाके ना इसको सेव कर लो, ठीक है। इसको ऐसे सेव कर दो, इसको मैंने नाम दे दिया माई सेटिंग्स, ठीक है। इसको सेव कर लिया। अगली बार आपको ये सारी चीज़ें डालनी नहीं पड़ेंगी, ये अपने आप यहाँ से लोड करो। सिर्फ एक इंस्ट्रूमेंट की चेंज करनी होगी, यूज़र की जनरली सेम होती है सारे इंस्ट्रूमेंट्स की, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपने इसको ट्रू कर दिया, ये सब कर दिया, टाइमिंग वाइमिंग सब सेट कर ली, इंट्राडे आपने चला दिया, इतने बजे से इतने बजे तक चलेगा, दस तीन का पैरामीटर यहाँ पे यूज़ हो रहा है। अब जब आप इसको ओके करोगे तो ये अब लिंक्ड हो गया है, लाइव हो गया है। जैसे ही मार्केट चालू होगा अपने आप ये ट्रेड करना शुरू कर देगा, जैसे ही कोई सिग्नल आएगा ट्रेड कर देगा। उसके लिए ज़रूरत क्या है, आपको ये मेटा ट्रेडर फोर खोल के रखना पड़ेगा, चालू रहना चाहिए ये। अगर ये बंद हो गया तो आपका ट्रेड नहीं होगा, ठीक है। अब इस तरीके से आप लाइव कर सकते हो। इसका मतलब जब भी कोई नया सिग्नल आएगा आपके अकाउंट में ट्रेड पहुंच जाएगा, वो आपका ट्रेड यहाँ पे से हो जाएगा, बस और कुछ नहीं करना। प्लेटफॉर्म पे सिक्स डेज का आपको फ्री ट्रायल मिलता है और ज़्यादातर Indicators के बारे में मैं वीडियोस अभी और बनाने वाला हूँ, तो आपको हर एक इंडिकेटर जो हमारे प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल है वो दिख जाएगा। अगर आपको इंडिकेटर डाउनलोड करना है तो यहाँ आप मार्केट प्लेस में जा सकते हो, यहाँ पे दिए हुए हैं। जैसे ये Super Trend है, आइकन ऐसी Super Trend है, आर एस आई है, पैराबोलिक सार है, ये सारे Indicators फ्री हैं, कोई भी डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करोगे यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ से पेस्ट करने के लिए भी मैं क्विकली बता देता हूँ आपको। यहाँ पे आप गए, शो इन फोल्डर किया, आपने इसको कॉपी किया, कॉपी करने के बाद आपको MT4 पे आना है, फाइल पे जाना है, ओपन डेटा फोल्डर में जाना है, यहाँ पर एम क्यू एल फोर में जाना है, यहाँ पे Indicators में जाना है, यहाँ पे आपको कोई भी अपना नाम लिख के फोल्डर बना लेना है, डायरेक्ट डालना है तो डायरेक्ट पेस्ट कर सकते हो। ये यहाँ पे दिख गया, यहाँ पे नहीं दिखेगा। यहाँ पे देखने के लिए आपको यहाँ पे राइट क्लिक करके रिफ्रेश करना होगा, रिफ्रेश करते ही यहाँ पे दिख जाएगा। यहाँ पे हर एक इंडिकेटर की परफॉर्मेंस बता देता हूँ आपको। जैसे अभी इंट्राडे लगाया तो ये दिखा रहा है। यहाँ पे आप इसकी सेटिंग भी चेंज कर सकते हो, दस चार कर सकते हो, दस चार करना है तो दस चार के हिसाब से आपको रिजल्ट बता देगा, ठीक है। ये दिखा रहा है दस चार के हिसाब से रिजल्ट दिखा रहा है। ये क्या हो रहा है कि इंट्राडे में आपकी पोजीशंस कट रही हैं, ठीक है। अगर आप मान लो इंट्राडे नहीं करना चाहते, इसको फॉल्स कर दो तो ट्रेंड ट्रेंड वाइज चलता रहेगा ये, Super Trend के ट्रेंड वाइज, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये नौ पॉइंट का प्रॉफिट दिखा रहा है, अब ये ट्रेंड वाइज चल रहा है, buy to sell, sell to buy चल रहा है ये प्रॉपरली, ठीक है।
तो इस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हो। और सेटिंग में आप और कुछ भी चेंज करना चाहते हो चेंज कर सकते हो। जैसे मान लो सात और तीन करनी चाहते हो आप, तो आप सात तीन भी कर सकते हो। तो ये उसके हिसाब से रिजल्ट लेके आ गया। अब देखो ये बता रहा है कि थर्टी फोर पॉइंट्स का प्रॉफिट यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आराम से आप इसको यूज़ कर सकते हो। अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमारे दिए हुए नंबर्स पे कॉल कर सकते हो, हम लोग आपको सपोर्ट करेंगे। डिस्क्रिप्शन में आपको नंबर मिल जाएंगे। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेगा, वीडियो को लाइक करेगा और Algo Crab पे ज़रूर जाइएगा। आज ही जाइए, अपना सब रजिस्ट्रेशन कीजिए, छः दिन का फ्री ट्रायल मिलेगा आपको। कोई भी प्रॉब्लम आती है तो नीचे डिस्क्रिप्शन वाले नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं। Nine thirty to five thirty हम लोग काम करते हैं, मंडे टू फ्राइडे। उस बीच आप कभी भी हमें कॉल कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and happy trading.